नमस्कार दोस्तों, आज हम महाराजा कंपनी का ये डबल ब्लोअर Room Heater है। तो सबसे पहले इसको खासियत क्या है दोस्तों, तो यहाँ पर देख रहे हैं रोटरी स्विच दिया है, जो कि यहाँ पर सेंटर ऑफ दिया है तो सेंटर ऑफ हो जाएगा। यहाँ फैन का निशान दिया है तो यहाँ केवल फैन चलेगा इसका। Heater जो है Heater काम नहीं करेगा इस पीरियड में, केवल फैन देगा, केवल हवा देगा। और यहाँ पर देख रहे हैं सिंगल डॉट का निशान जो दिया है, यहाँ पर करने के बाद में नोब को 1000 वाट में ये काम करेगा। और उसके बाद में यहाँ डबल डॉट जो दिया है, इस पर हम यदि नोब को घुमाएंगे तो 2000 वाट में काम करेगा। और इसमें और खासियत है कि यहाँ पर Thermostat स्विच दिया है, इस पर मैक्सिमम में या मिनिमम में आप करके ये वोल्टेज के अनुसार चला सकते हैं। बाय the way रात में कहीं करंट वोल्टेज ज़्यादा आ गया तो आपका जो Heater है ज़्यादा हीट होने के बाद में ऑटोमेटिक ये ऑफ हो जाएगा, इस जो Heater है ये जलने से बचा देगा। इसलिए इसमें दो जगह Thermostat दिया है, एक यहाँ पर और एक अंदर में। और दोनों साइड में देख रहे हैं एयर के लिए एयर इनलेट दिया है और इस साइड में भी दिया है, दोनों साइड में दिया है। जो फैन अंदर में दिया है दोनों साइड में फैन दिया है। और आगे में जो हवा का प्रेशर देगा, गर्म हवा देगा, जो कॉइल है कॉइल हीट होगा तो हवा आपको गर्म देगा। इसलिए इसमें इतने सारे सिस्टम फंक्शन जो है इसमें फंक्शन दिया है। तो दोस्तों इसमें और प्रॉब्लम है कि जो अभी ये जो Heater है, Heater लगाए हैं और इसमें इस जो Thermostat दिया है हम अंदर में दिखाएंगे। और इसमें प्रॉब्लम क्या है तो दोस्तों इस Heater को लगाने के बाद में एक मिनट से कम, यानी कि एक मिनट मान के चलिए, एक मिनट हीटिंग करने के बाद में ऑटोमेटिक ये जो है हीटिंग ऑफ हो जा रहा है और फैन भी ऑफ हो जा रहा है। तो इसको ठीक करना है। तो दोस्तों इस पीरियड में हम घर पर ही ठीक करेंगे, जो कि इसमें खास ज़्यादा कमी नहीं रहता है, बहुत माइनर प्रॉब्लम रहता है और इसको आप चाहे तो अपने घर पर ही ठीक कर सकते हैं। इसी के बारे में हम आज के वीडियो बनाए हैं। तो दोस्तों आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल घंटी प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर हम सप्लाई दिए थे। तो दोस्तों सबसे पहले हम मेन लीड को निकाल लेंगे, उसके बाद में हम इसको खोलेंगे कैसे। तो आगे पैनल दिया है, जो आगे 2000 वाट का जो दिया है, इसको पतला सा पिचकस ले आप इसको आसानी से बाहर निकाल लेंगे। और अंदर में यहाँ पर इंडिकेटर दिया हुआ है तो इंडिकेटर को निकाल लेंगे और जो प्लेट है इस पैनल को हटा लेंगे। तो दोस्तों प्लेट के हटाने के बाद में आप देखेंगे कि यहाँ पर भी एक Thermostat दिया है, जो कि यहाँ नीचे में कॉइल दिया है। कॉइल ज़्यादा हीट होने की वजह से यहाँ Thermostat जो है ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। इन सब सारे बातें को ध्यान देते हुए हम सारे चीज़ को दिखाएंगे और चेक करके दिखाएंगे कि कहाँ से इसमें प्रॉब्लम है। तो चलिए जो प्लास्टिक का यहाँ पर नोब दिया है इसको थोड़ा घिसका लेते हैं हम। और उसके बाद में क्या करना है कि यहाँ पर बैक साइड में दो स्क्रूप दिया है, दोनों स्क्रूप को ओपन कर लेंगे।
जो मेन लीड है, मेन लीड का कनेक्शन किया हुआ है यहीं पर। तो दोस्तों दोनों स्क्रू को हम ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद में हम अंदर में टेस्ट करेंगे कि इसमें क्या ख़राब है। तो चलिए दोनों स्क्रू को हम ओपन कर लिए और यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों जो मेन वायर है, यहाँ पर मेन वायर का कनेक्शन यहाँ जो एक एस टी पोल दिया है, डबल डबल पोल का है और जो रेड कलर का ये वायर आ रहा है यहाँ पर, इस तरह से यहाँ Thermostat से होकर और ये Thermostat से होकर यहाँ पर इस तरह से जा रहा है रोटरी स्विच पर। ये जो देख रहे हैं नारंगी कलर का जो वायर है ये रोटरी स्विच पर जा रहा है, आपको दिखा देते हैं। दोस्तों इसको टेस्ट करेंगे कैसे, एक मल्टीमीटर ले लिए हैं। यदि आपके पास मल्टीमीटर ना हो तो इसके बदले में आज वन हंड्रेड का सौ वाट का आप बल्ब लेकर और इसी तरह से जिस तरह से मल्टीमीटर का कनेक्शन करेंगे, चेक करेंगे हम Thermostat पर, उसी तरह से आप सौ वाट का बल्ब से ही कनेक्शन करके टेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो नारंगी कलर का वायर है कहाँ पर जा रहा है इसको ध्यान देना है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, यहाँ नीचे में एक स्क्रू दिया है, दोनों साइड में दिया है, तो दोनों साइड में नहीं खोलेंगे हम, एक साइड में केवल खोलेंगे, जिधर कनेक्शन करना है उधर केवल खोलेंगे। तो चलिए इस साइड में हम खोल लेते हैं इस कोवर को, और खोलने के लिए यहाँ पर एक स्क्रू दिया है, दिया है, इसको भी हम ओपन कर लेंगे। और उसके बाद में ऊपर में भी दिखाते हैं स्क्रू दिया है, यहाँ पर, यहाँ पर भी एक स्क्रू दिया है, और आगे में भी जहाँ एयर देता है, हवा देता है हीटिंग का, यहाँ पर भी एक स्क्रू दिया है। तीनों स्क्रू को हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में इसको हम आसानी से बाहर निकाल लेंगे और इसमें जितने सारे कनेक्शन हैं, कनेक्शन को हम अच्छी तरह से इसमें देख लेंगे कौन सा वायर। तो दोस्तों मेन लीड का यहाँ पर रेड और ब्लैक कलर का वायर है, तो ब्लैक कलर वायर में जो ब्लैक कलर का वायर है इसमें हम मल्टीमीटर का एक कोई भी लीड यानी कोई भी वायर, या आप यदि सौ वाट का बल्ब से चेक करें हैं तो सौ वाट का बल्ब आप ब्लैक कलर वायर में एक पॉइंट को ज्वाइंट कर देना है। चलिए इसमें हम कस दिए और उसके बाद में रेड कलर का वायर को मिलाते हैं। जो रेड कलर का वायर है ये आउटपुट होकर यहाँ इस तरह से Thermostat पर जा रहा है। देख रहे हैं यहाँ पर इस तरह से Thermostat पर जा रहा है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ से Thermostat मैक्सिमम और मिनिमम में आप करके इसको कम बेसी कर सकते हैं, यहाँ से ऑफ भी कर सकते हैं। जिस तरह से ऑटोमेटिक जो आयरन होता है उस इस उसी तरह से इसमें सिस्टम दिया है। तो यहाँ पर Thermostat से होकर यहाँ रोटरी के एक पोल पर जाता है। तो यहाँ पर मल्टीमीटर का एक वायर इसमें हम लगाकर उसी में फंसा लेंगे। यदि आपके पास सौ वाट का बल्ब हो तो आप सौ वाट का बल्ब का दूसरा वायर जो है इसमें फंसा देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम इसको फंसा दिए और फंसाने के बाद में जो thermostat है इसको हम चेक करेंगे सबसे पहले। तो चलिए इस thermostat को चेक करेंगे। तो यहाँ पर फ़ैन को देख लेंगे घुमाकर कि फ़ैन कहीं से फंस तो नहीं रहा है। तो यहाँ पर फ़ैन बिल्कुल सही चल रहा है। तो उसके बाद में हम मेन लीड को सप्लाई देंगे। यहाँ पर जो Heater Room Heater है इसको हम सप्लाई दे दिए। तो यहाँ पर सप्लाई देने के बाद में देख रहे हैं यहाँ पर मल्टीमीटर का जो लीड है, मल्टीमीटर का लोड लीड शो कर रहा है और यहीं पर मालूम चल जाएगा कि कौन सा thermostat ख़राब हुआ है। ये जो है अभी फ़ैन पर चल रहा है, इसको हम सिंगल यानी कि एक हज़ार वाट पर कर लेते हैं। उसके बाद में हम दो हज़ार वाट पर करेंगे और देखेंगे कि ऑटोमेटिक ऑफ होता है कि नहीं होता है। अभी तो दोस्तों एक हज़ार वाट पर अभी चल रहा है और जैसे ही इसको दो हज़ार वाट पर हम देंगे तो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। जो heater है, फ़ैन है, साथ में दोनों ऑफ हो जाएगा। तो दोस्तों चलते हैं इसको डबल डबल दो हज़ार वाट पर हम करते हैं। तो यहाँ पर दो हज़ार वाट पर इसको कर दिए और थोड़ा देर देखते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं अभी दो हज़ार वाट के करने के बाद में ये ऑटोमेटिक ऑफ हो गया। इसमें अभी सप्लाई है लेकिन ऑटोमेटिक ऑफ हो गया है। और यहाँ पर जो ये thermostat है बिल्कुल ये सही काम कर रहा है यहाँ पर इस तरह से। तो ये वाला जो thermostat है बिल्कुल सही है। और उसके बाद में यहाँ पर जो thermostat है यहाँ पर ऑफ हो गया है। देखते हैं यहाँ पर चिमटा से इसको थोड़ा सटा कर देखते हैं। देख रहे हैं यहाँ पर ये जो thermostat है यहाँ पर हीटिंग की वजह से यहाँ पर ऑफ हो गया है। इसको क्या करना है, इसको चेंज कर सकते हैं यदि आपके पास इस तरह का thermostat है तो। अगर नहीं है तो इसमें कुछ करना नहीं है, ये बहुत आसान तरीका है इसको ठीक करने के लिए। तो यहाँ पर देख रहे हैं अभी इसको थोड़ा ऊपर में करके इसको देख रहे हैं और एक कुछ समय चलेगा फिर ऑटोमेटिक ये ऑफ हो जाएगा। और ये जो आगे वाला thermostat है ऊपर जो नोब दिया है वो बिल्कुल अभी सही है। तो दोस्तों देख रहे हैं ये ऑटोमेटिक यहाँ पर ऑफ हो गया है। इसको ठीक करने के लिए क्या करेंगे, कि यहाँ पर जो वायर हम ज्वाइंट किए हुए हैं, इसको निकाल कर और आगे वाला Thermostat पर चेक करेंगे। यहाँ पर सप्लाई इनपुट और आउटपुट सप्लाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो इसको निकालने के लिए मेन लीड को पहले बोर्ड से हम निकाल लेंगे, नहीं तो इसमें करंट लगने का डर रहेगा और करंट लगेगा ही लगेगा। इसलिए सावधानी हटी, दुर्घटना घटी, ये सब सारी बातें को ध्यान देते हुए आपको काम करना है। और चलिए हम मल्टीमीटर का एक वायर जो ब्लैक वाला वायर में ज्वाइंट किया हुआ था, इसको एक वायर को हम निकाल लेंगे और उसको आगे Thermostat पर चेक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर निकाल कर जिस तरह से एक ब्लैक वाला वायर कसा हुआ था उसी तरह से इसको वहीं पर कस दिए हैं और मल्टीमीटर को चलिए आगे में हम लेकर आते हैं। और यदि आपके पास 100 वाट का बल्ब है तो 100 वाट का बल्ब से आप इसको चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख लेना है फ़ैन चल रहा है कि नहीं चल रहा है। उसके बाद में जो मेन लीड है, मेन लीड को सप्लाई से जोड़ना है। तो चलिए यहाँ पर मैंने सप्लाई दे दिया और सप्लाई देने के बाद में हम मल्टीमीटर से इसको चेक करेंगे दोनों पिन पर। तो यहाँ पर अभी चल रहा है तो दोनों पिन पर सप्लाई बताएगा। यदि ऑफ हो जाएगा तो यहाँ पर एक पिन पर नहीं बताएगा और एक पिन पर सप्लाई बताएगा। तो दोस्तों इसको ठीक करना कैसे है, देख रहे हैं यहाँ पर चिमटा से ऊपर करने के बाद में अभी हीटिंग है, इसके वजह से अभी काम नहीं कर रहा है। थोड़ी देर के बाद में जैसे ही ठंडा आएगा ये काम करना चालू हो जाएगा। तो इसको करना क्या है, तो सबसे पहले इसको ठीक करने के लिए मेन लीड को निकाल देना है। यहाँ पर ध्यान देना ज़रूरी है, कभी भी काम करे तो मेन लीड को सप्लाई से निकाल दें। तो यहाँ पर सप्लाई को निकाल दिए और उसके बाद में जो ऊपर में पत्ती देख रहे हैं यहाँ पर, ये वाला जो पत्ती है इसको चिमटा से या पेचकस ले ऊपर की तरफ हल्का कर देना है। ये हार्ड रहता है, इसके वजह से यहाँ पर जैसे ही हीटिंग होता है, गर्म होता है, तो यहाँ पर लूज हो जाता है और लूज होने के बाद में सप्लाई ऑफ हो जाता है। तो इसको करना कुछ नहीं है, इसको थोड़ा सा पत्ती को हल्का सा ऊपर में कर देना है। यदि इसमें कार्बन लगा हो तो सिरे से पेपर ले साफ कर देना है और उसके बाद मेन लीड को बोर्ड से हम ज्वाइन करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मेन लीड को बोर्ड से लगा दिए, अभी बिल्कुल सही हो गया है। और यहाँ से मिनिमम और मैक्सिमम करने के बाद में यहाँ से ऑफ ऑन भी होता है, यहाँ से भी ऑन हो ऑफ होता है। तो ये हम ठीक कर दिए। और यहाँ पर जो ख़राब था ये वाला ठीक नहीं, देख रहे हैं यहाँ पर ऑफ हो जा रहा है और ऑन भी हो जा रहा है, यहाँ से भी होता है और यहाँ से आगे से भी होता है। तो चलिए दोस्तों ये बिल्कुल जो है रूम हीटर अभी बिल्कुल सही कंडीशन में है, ये ठीक हो चुका है। तो दोस्तों तो दोस्तों ये जो यहाँ पर Thermostat दिया है। ये Thermostat ज़्यादा लूज होने की वजह से भी काम सही तरीक़ा से नहीं करता है। हीटिंग होने के बाद में ज़्यादा लूज हो जाता है, पत्ती कमज़ोर हो जाता है तो काम नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों, जितने सारे स्क्रूप था, जितने सारे बॉडी जिस तरह से कसा हुआ था, सारे स्क्रूप को हम कस देंगे और आगे का जो पैनल है, आगे का पैनल भी कस देंगे और उसके बाद में फिर एक बार और टेस्ट करेंगे। तो दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल को, यदि मेरे इस वीडियो को पूरा देख रहे हैं और वीडियो आप लोगों को यदि पसंद आए तो आप कृपया करके मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आप मेरे इस चैनल को नीचे में रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, सब्सक्राइब कर ले। और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल घंटी दिया होगा, बेल घंटी पर प्रेस कर दे, ऑल नोटिफिकेशन दिया होगा उस पर जाकर आप ओके कर। इसलिए कि जितने भी सारे हम वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करेंगे सबसे पहले आप देख पाएंगे। चलिए दोस्तों, जो महाराजा कंपनी का ब्लोअर रूम हीटर था ये अब कस के फिट कर चुके हैं और इसको फिर से एक बार और सप्लाई देकर हम टेस्ट कर लेते हैं यहाँ। चलिए दोस्तों, इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। तब तक चलते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।